मित्रों, माता लक्ष्मी से हम सभी अवगत हैं। वे धन और वैभव की स्वामिनी है। मात्र इतना ही नहीं, उनकी सभी लीलाओं के विषय में हम सभी को जानकारी है। उन्हें प्रसन्न करने के लिए हम सभी ना जाने कितने जतन करते हैं। कभी उनके नाम से दीपक प्रज्वलित करते हैं तो कभी श्रद्धा भाव से उनका पूजन करते हैं। मात्र इतना ही नहीं, बहुत से व्रत भी करते हैं। हम सभी यह भी जानते हैं कि वह माता सरस्वती तथा माता काली के साथ त्रिदेवियों में से एक तथा श्री हरि विष्णु की पत्नी है। परंतु हम में से शायद ही किसी को यह ज्ञात हो कि उनकी एक बड़ी बहन भी है, जिनका नाम अलक्ष्मी या दरिद्रता है। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Gyan Aur Vairagya में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि दरिद्रता कौन है तथा उनका निवास कहाँ है। मित्रों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और आप किस गांव से, किस शहर से या फिर किस देश से हमारा यह वीडियो देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दरिद्रता कौन है? पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जिस प्रकार माता लक्ष्मी का उद्गम समुद्र मंथन से हुआ था, ठीक उसी प्रकार से अलक्ष्मी भी समुद्र मंथन से हाथ में मदिरा लिए प्रकट हुई थी तथा श्री हरि विष्णु के कहने पर उन्हें असुरों को दे दिया गया था। अतः माता लक्ष्मी को श्री हरि विष्णु ने स्वयं स्वीकार किया था। अलक्ष्मी का उद्गम माता लक्ष्मी से पहले हुआ था, जिस कारण अलक्ष्मी को mata lakshmi ki badi bahan कहा जाता है। एक और जहां माता लक्ष्मी धन तथा वैभव की देवी मानी जाती है, तो वहीं अलक्ष्मी गरीबी और दरिद्रता की ओर संकेत करती है तथा उन्हें दुर्भाग्य की देवी कहा जाता है। यही कारण है कि जिस घर में माता लक्ष्मी का वास होता है, उस घर में धन, वैभव तथा सुख शांति होती है। परंतु जिस घर में अलक्ष्मी या दरिद्रता का वास होता है, वहां अशुभ घटनाएं, पाप, आलस्य, गरीबी, दुख तथा बीमारियां निरंतर बनी रहती हैं। दरिद्रता कहाँ वास करती है? अब प्रश्न यह उठता है कि दरिद्रता या अलक्ष्मी का वास कैसे और किन घरों में होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर यह है कि जिन घरों में सदैव कलह कलेश, गंदगी, अधर्म तथा आलस रहता है, उन घरों में सदैव अलक्ष्मी तथा दरिद्रता का वास होता है।
क्योंकि जिन घरों में ऐसा होता है वहां माता लक्ष्मी आकर वापस चली जाती है। ऐसे घर माता लक्ष्मी के रहने के लिए अनुकूल नहीं होते। माता लक्ष्मी उन घरों में वास करती है जहां स्वच्छता, सद्भावना, प्रेम तथा धर्म होता है, परंतु उनके विपरीत अलक्ष्मी ऐसे घरों से दूर ही रहती है। हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार पीपल के पेड़ पर श्री विष्णु एवं माता लक्ष्मी का वास होता है, परंतु पीपल के पेड़ को घर में लगाना अशुभ माना जाता है, क्योंकि रविवार के दिन उस पर अलक्ष्मी का वास होता है। मान्यताओं के अनुसार पीपल के पेड़ पर दिन के समय देवी लक्ष्मी का वास होता है तथा रात्रि के समय अलक्ष्मी वास करती है। यही कारण है कि रात के समय पीपल के पेड़ के पास जाना वर्जित होता है, क्योंकि रात्रि के समय पीपल के पेड़ के पास जाने से घर में अलक्ष्मी का डेरा हो जाता है। मात्र इतना ही नहीं, रविवार के दिन पीपल के पेड़ पर जल नहीं चढ़ाना चाहिए। दरिद्रता को दूर कैसे करें? दरिद्रता को कैसे करें दूर? अब तक हम सबने जाना कि दरिद्रता तथा अलक्ष्मी का वास किन किन स्थानों पर होता है। अब हम जानेंगे कि दरिद्रता को दूर कैसे किया जाए। अलक्ष्मी पीपल के पेड़ पर निवास करती है, इसीलिए यदि घर में पीपल का पेड़ उग जाए तो रविवार के दिन उस पेड़ के पास नींबू काटकर पहले पैंतालीस दिनों तक उसकी पूजा अर्चना करे और फिर उसे जड़ सहित उखाड़कर किसी स्थान पर लगा दे। कभी भी अपने घर में या काम करने के स्थान पर माता लक्ष्मी की खंडित मूर्ति न रखें। साथ ही ऐसा चित्र भी न रखें जिसमें वह उल्लू पर बैठी हो। इसके अतिरिक्त देवी लक्ष्मी की ऐसी मूर्ति भी न रखें जिसमें वे खड़ी हुई हो। ऐसा करने से दरिद्रता और अलक्ष्मी का वास होता है। मित्रों, अपने घर में सदैव साफ सफाई रखें और व्यर्थ के झगड़ों से बचें। ऐसी मान्यता है जहाँ साफ सफाई व खुशहाली होती है वहाँ देवी लक्ष्मी वास करती है और जहाँ कलेश होता है वहाँ अलक्ष्मी का वास होता है। nimboo mirchi का टोटका। दोस्तों, हमने अक्सर देखा होगा कि किसी के दुकान या किसी के घर के मुख्य द्वार पर नींबू और मिर्ची टंगे हुए होते हैं, जिसका कारण हम में से अधिकतर लोगों को नहीं पता। और इनमें से अधिकतर लोग यह मानते हैं कि घरों तथा दुकानों के मुख्य द्वार पर nimboo mirchi टांगने से बुरी नजर नहीं लगती और सभी कार्य सफल होते हैं। परंतु पौराणिक मान्यताओं के अनुसार nimboo mirchi टांगने का कोई और ही कारण है।
मित्रों, यह तो आप सभी ने सुना ही होगा कि माता लक्ष्मी को खीर अति प्रिय है। जिस प्रकार माता लक्ष्मी को मीठे खाद्य पदार्थ अत्यधिक प्रिय है, ठीक उसी प्रकार अलक्ष्मी या दरिद्रता को तीखे और खट्टे खाद्य पदार्थ पसंद है तथा वह उनकी ओर आकर्षित होती है। इसीलिए घर तथा दुकान के बाहर nimboo mirchi टांगे जाते हैं। तो मित्रों, देखा आपने घर तथा दुकान के बाहर nimboo mirchi टांगने का असली कारण क्या होता है। घर तथा दुकान के बाहर nimboo mirchi टांगने से दरिद्रता घर के बाहर से ही अपना प्रिय भोजन ग्रहण करके चली जाती है, जिससे उनके प्रभाव से घर तथा दुकान को बचाया जा सकता है। इसीलिए घर तथा दुकान के बाहर nimboo mirchi टांगने का प्रावधान है, ताकि दरिद्रता घर के बाहर से ही अपना प्रिय भोजन ग्रहण करके चली जाए और उनके प्रभाव से घर तथा दुकान को बचाया जा सके। मात्र इतना ही नहीं, नींबू और मिर्चों को एक साथ कभी भी नहीं खरीदना चाहिए और ना ही उन्हें एक साथ रखना चाहिए। जब भी आप बाजार से नींबू या मिर्ची एक साथ खरीदें तो उन्हें एक थैले में कभी भी साथ नहीं रखना चाहिए, उन्हें अलग-अलग ही रखना चाहिए, क्योंकि यदि नींबू और मिर्ची एक थैले में एक साथ घर पे लाया जाए तो उनके साथ दरिद्रता भी घर में प्रवेश कर जाती है। मित्रों, अब तो आप सभी को यह ज्ञात हो ही गया होगा कि दरिद्रता कौन है तथा किस तरह के घरों में उनका निवास होता है, अतः उन्हें किन उपायों द्वारा घर से बाहर निकाला जाए और हम किन उपायों द्वारा उन्हें घर से बाहर निकाल सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ कि आपको हमारी आज की यह वीडियो पसंद आई होगी और आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।